कुछ भी कहो, खटिए पर बैठकर खाने का मजा ही कुछ और है। एक टाइम था हमारे गांव में भी खटिया हुआ करता था और मुझे आज भी याद है, ज्यादातर टाइम मैं खटिए पर बैठकर ही दूध रोटी खाया करता था। खैर पेट पूजा कर कर वापस से निकल पड़ता अपनी मंजिल की ओर। कुछ दूर के बाद रास्ते में मुझे दिखाई देता ये प्यारा सा जगह, चारों तरफ हरियाली और बीच में एक झोपड़ी। कुछ भी कहो, प्रकृति से सुंदर और कुछ नहीं हो सकता। कुछ दूर के बाद मुझे दिखाई देता ये बैलगाड़ी। बचपन में मैंने बैलगाड़ी का बहुत सवारी किया है, इसलिए जब आज मुझे ना जाने कितने दिनों के बाद ये बैलगाड़ी वापस से दिखा है तो मन में विचार आया कि क्यों ना इस पर वापस से बैठा जाए। लेकिन विचार को विराम दिया क्योंकि इनको डिस्टर्ब करना मुझे अच्छा नहीं लगा। कुछ टाइम के बाद एकाएक मौसम खराब हो जाता है। डर लग रहा था कहीं तूफान में फंस ना जाऊं, क्योंकि आसपास मुझे कोई ऐसा जगह नहीं दिख रहा था जहां मैं तूफान से बचने के लिए छिप सकूं। लेकिन वो कहते हैं ना कि भविष्य में क्या होगा ये सोचकर वर्तमान को क्यों खराब किया जाए, इसलिए मैंने भी इस मौसम का निडर होकर खूब लुत्फ उठाया। कुछ दूर के बाद मेरे कानों तक आवाज आती है, आ जाओ चाय पी लो, और ये आवाज इन दोनों का था। अब फाइनली टाइम आ गया था आज का रहने का ठिकाना ढूंढने का। तो आज का रहने का व्यवस्था ये दोनों भाई कर देते हैं, जिन्हें स्वादिष्ट भोजन पकाने का वरदान प्राप्त है।